से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। मौसम विभाग की माने तो अगले पाँच दिन में तापमान में गिरावट हो सकती है।
उत्तर प्रदेश और Bihar समेत पूरा उत्तर भारत इन दिनों भीषण गर्मी की चपेट में है। भीषण गर्मी और लू के कारण यूपी और Bihar में पिछले तीन दिनों में हीट स्ट्रोक से जान गंवाने वालों की संख्या 90 के पार पहुँच गई है। वहीं तापमान भी 45 के करीब पहुँच गया है। पटना में रविवार को तापमान तिरालीस डिग्री, गया में चवालीस डिग्री और औरंगाबाद में तिरालीस डिग्री दर्ज किया गया। हालाँकि इस बीच अच्छी खबर यह है कि अगले पाँच दिनों में तापमान में गिरावट होने की संभावना जताई जा रही है। इतना ही नहीं, शनिवार को पटना में हल्की बूंदाबांदी भी हुई।
ये आने वाले दो तीन दिन कंटिन्यू रहेंगे। इसके लिए हमने Bihar में अभी नेक्स्ट 48 आवर्स के लिए रेड अलर्ट दे रखा है। उसका रीज़न क्या है? कंटिन्यूस वहाँ सीवियर heat wave prevails कर रही है।
मौसम विभाग ने 18 और 19 जून को Bihar के लिए अत्यधिक लू का अलर्ट जारी किया है। ऐसे में आज भी Bihar की हवा खराब होने वाली है। वहीं कुछ जिलों में गर्मी का रेड अलर्ट तो कुछ में।